ये कहने की हिम्मत करते हैं कि महाराशा का जम्मू के स्विर से क्या लेना देदा दूब मरो दूब मरो दूब मरो आप लोग इतने खुश हैं लेकिन उनका चेहरो देखो चेहरा उतर गया है चेहरे की रोशनी गायव हो गई है दर्द हो रहा है दर्द नजाने पाल पोस करके रखा हुआ क्या कुछ चला गया बड़े दुखी है बेचारे समाल समाल करके रखी हुई तिन सो सत्तर देश वाजियों के चरणों में निचावर हो गई है माभात भारती की सेवा करने वालों के चरणों में पहुँच गई भाईयों यह एक भारत स्रेश्ट भारत नहीं चाहने वाले लोग इनको एक भारत स्रेश्ट भारत मंजूर नहीं है उनको तो अपनी राजनितिक रोटियां सेखने के लिए बटा हुआ भारत चाहिए बिखरा हुआ भारत चाहिए एक दुसरे के खिलाब लड़ता हुआ भारत चाहिए यही इनकी राजनितिक चाने चली है और आज वो सारी चाने चौपट होती चली जा रही है साथियों मैं हरान हूँ कि वीर चत्रप्रजी सिवाजी की धर्ति पर आज कल राजनितिक स्वार्थ के कारान ऐसी आवाजे उठाई जा रही है और इनकी बेशर्मी देखो बेशर्मी ये खुले हाम कह रहे है कि महराष्टर के चुनाओं में आर्टिकल 370 का क्या लेना देना जम्मु कश्मीर का महराष्टर से क्या लेना देना ऐसी आवाज उठाने वालों को मैं कहचा चाहता हूं कान खोल करके सुन लो जम्मु कश्मीर भी और वहां के लोग भी मा भारती के संताने ही रहता है अगर जान की बाजी लगा दूँगा लेकिन देश की हिभाज़त करता रहूंगा इस मंत्र को लेकर के छट्रपती सिवाजी महराष्ट की धर्टी के वीर सपोर्ट जम्मु कश्मीर में जाकर के बलिदान देते रहे हमें गर्व है महाराष्ट के उन सपोतों पर जिन्होंने जम्मु कश्मीर के लिए अपना सर्वोच चन्योचावर कर दिया और आज राजनीती के स्वार्थ में डुबे हुए ये लोग अपने परिवार के कल्यान में खोये हुए लोग ये कहने की हिम्मत करते हैं कि महाराष्ट का जम्मु कश्मीर के क्या ले ना दे रा दूब मरो दूब मरो दूब मरो दर्ध होता है दिल में इनने शर्मानी चाहिए उनने शर्मानी चाहिए अपनी सोच पर उनने शर्मानी चाहिए अपने बयानों पर याद रखिए आपके बयानों को आपके प्रतिया को तिरे मारास नहीं पूरा देश सुन रहा है और देश पाई पाई का चुन-चुन के हिसाब मांग के रहे गए मान के चलो